बच्चों आओ क्लास नाइन्थ की वर्कशीट नंबर 71 को देखें, जो कि 23 दिसंबर 2020 के लिए है। बच्चों, हम आज नया चैप्टर शुरू कर रहे हैं, चैप्टर 13, हम बीमार क्यों होते हैं। और इसमें आज हम जानेंगे कि स्वास्थ्य क्या होता है और इसका क्या महत्व है। यहाँ दिया हुआ है, आजकल बहुत से स्वस्थ लोग कोरोना वायरस से ग्रसित हो रहे हैं, इसका क्या कारण हो सकता है। तो यहाँ पर दिया हुआ है कि कोविड नाइन्टीन के फैलने के दो प्रमुख कारण हैं। क्या क्या हैं वो कारण? तो एक है कम रोग प्रतिरोधकता और दूसरी है लापरवाही। कम रोग प्रतिरोधकता से ये मतलब है कि जब शरीर पे सूक्ष्म जीव आक्रमण करते हैं, जब हमें रोग होता है तो उस रोग से लड़ने की शक्ति शरीर में कम होती है, यानी प्रतिरोधक क्षमता क्या होती है, जब कम होती है तब भी हो सकता है हमें कोविड नाइन्टीन या दूसरे रोग। और दूसरी है लापरवाही, यानी सरकार के द्वारा जो दिए दिए गए हैं गाइडलाइंस कोविड नाइन्टीन से बचने के, अगर हम उन गाइडलाइंस को नहीं फॉलो करते, नहीं मानते, तब भी हमें क्या हो सकता है, कोरोना वायरस के हम शिकार हो सकते हैं। केवल विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ के अनुसार किसी व्यक्ति के शारीरिक, मानसिक तथा सामाजिक रूप से अच्छा होने की स्थिति को स्वास्थ्य कहते हैं। यानी कि स्वास्थ्य होने का बिल्कुल भी मतलब नहीं है कि सिर्फ हम रोग मुक्त हों यानी शारीरिक रूप से स्वस्थ हों तब हम नहीं कहेंगे कि हम स्वस्थ हैं। स्वस्थ होने के लिए क्या क्या ज़रूरी है, शारीरिक रूप से भी व्यक्ति स्वस्थ हो, मानसिक और सामाजिक सब रूपों में अगर व्यक्ति स्वस्थ होता है तब हम ऐसी स्थिति को कहते हैं स्वास्थ्य। अब दिया हुआ स्वास्थ्य को केवल व्यक्तिगत तौर पर नहीं पाया जा सकता, क्योंकि यह आसपास की स्थिति और वातावरण पर भी निर्भर करता है। सामुदायिक और व्यक्तिगत सफाई रखना, रखना कोरोना जैसी बीमारी को फैलने से रोकने के लिए एक सामाजिक जिम्मेदारी है। यानी कि कहा जा रहा है कि सिर्फ खुद की सफाई रखना ही काफ़ी नहीं है, व्यक्तिगत सफाई ही काफ़ी नहीं है, बल्कि हम जिस समाज में रहते हैं, जिस समुदाय में रहते हैं, उसकी भी सफाई ज़रूरी है ताकि हम ऐसी बीमारियों से बच सकें। उसके बाद दिया हुआ है स्वास्थ्य। स्वास्थ्य के यहाँ तीन पहलुओं के बारे में बताया गया है कि शारीरिक स्वास्थ्य, मानसिक स्वास्थ्य और सामाजिक स्वास्थ्य। यानी कि स्वास्थ्य स्वस्थ होने के लिए, स्वास्थ्य वाली स्थिति पाने के लिए हमें ये तीनों प्रकार के जो तीनों प्रकार के स्वास्थ्य को पाना पड़ेगा। अब शारीरिक स्वास्थ्य क्या होता है कि जब व्यक्ति रोग मुक्त हो, पूरी तरह से सक्रिय हो, तब हम कहते हैं कि व्यक्ति शारीरिक रूप से स्वस्थ है। सामाजिक स्वास्थ्य कब व्यक्ति पाता है? तो जब व्यक्ति अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए लोगों से मेलजोल वो संवाद कर सके। अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए वो अपने समाज में, अपने पड़ोस में, आस पड़ोस में लोगों से मेल जोल रखता है, अपनी बातों को कहता है, उनसे मदद लेता है। और जब लोगों को मदद हो की ज़रूरत होती है तो वह व्यक्ति भी मदद के लिए तैयार रहता है। यानी कि वह व्यक्ति क्या है, सामाजिक रूप से स्वस्थ है। और मानसिक रूप से स्वास्थ्य, मानसिक स्वास्थ्य का क्या मतलब है, मानसिक रूप से व्यक्ति स्वस्थ है या नहीं, ये हम तब जानेंगे जब व्यक्ति में कोई मानसिक तनाव या चिंता न हो। अगर वो इन सारी चीज़ों से मुक्त हो तब हम कहते हैं कि व्यक्ति मानसिक रूप से स्वस्थ है। उसके बाद आपके दिया हुआ है यहाँ पर कि अच्छे स्वास्थ्य के लिए कुछ प्रमुख आवश्यकताएं। तो क्या-क्या हैं वो आवश्यकताएं जिससे कि व्यक्ति मानसिक रूप से, शारीरिक रूप से और सामाजिक रूप से स्वस्थ हो सकता है। तो यहाँ दिया हुआ है स्वस्थ और संतुलित आहार, यानी स्वस्थ आहार का सेवन करना चाहिए व्यक्ति को। अब व्यक्तिगत और सामाजिक स्वस्थ स्वच्छता होनी चाहिए, सक्रिय जीवन शैली होनी चाहिए। सक्रिय जीवन शैली का मतलब है कि व्यक्ति नियमित रूप से एक्सरसाइज करे, अपने स्वास्थ्य के प्रति जागरूक रहे। उसके बाद है अच्छा शारीरिक और सामाजिक वातावरण, जिसमें कि क्या है, स्वच्छ आसपास की स्वच्छता, उचित कचरा प्रबंधन होना चाहिए, स्वच्छ जल मिलना चाहिए व्यक्ति को, अच्छे भोजन यानी कि संतुलित भोजन की उपलब्धता होनी चाहिए। और ऐसा कब होगा, जब व्यक्ति की आर्थिक स्थिति अच्छी होगी। उसके बाद अच्छे स्वास्थ्य का क्या महत्व है, तो अगर व्यक्ति स्वस्थ है, अच्छी पूरी तरह से स्वस्थ है, तो उससे क्या होता है, तो व्यक्ति की कार्यक्षमता जो है, काम करने की जो क्षमता है वो बढ़ती है। वो अपनी गतिविधि को करने में, वो जो क्योंकि वो पूरी तरह से स्वस्थ है, उसकी सारी गतिविधियाँ क्या होती है, सही रूप से, सुचारू रूप से होती हैं। यह हमें आसानी से सामाजिक और मानसिक दबाव का सामना करने में मदद करता है। यानी कि अगर व्यक्ति पूरी तरह से स्वस्थ है तो सामाजिक और मानसिक कोई दबाव अगर आ रहा है उसके ऊपर तो वो उसको भी आसानी से झेल पाता है। उसके बाद है यह हमारे जीवन को आनंदमय बनाता है, यानी कि एक स्वस्थ व्यक्ति खुश रहकर समाज में योगदान दे सकता है। अगर व्यक्ति स्वस्थ है तो वो अपना ही नहीं, अपने समाज का ही नहीं, बल्कि अपने देश को भी क्या कर सकता है, वो आगे ले जा सकता है। आओ हम इधर की तरफ देखते हैं क्या दिया हुआ है। स्वस्थ और रोग मुक्त होने में क्या अंतर है। अभी आपसे बात हुई कि व्यक्ति अगर सिर्फ रोग मुक्त है यानी शारीरिक रूप से वो स्वस्थ है, तो इसका मतलब यह नहीं है कि वो पूरी तरह से स्वस्थ है। पूरी तरह से स्वस्थ होने के लिए व्यक्ति मानसिक रूप से, शारीरिक रूप से और सामाजिक रूप से तीनों रूपों में उसे स्वस्थ होना पड़ेगा। जैसे यहाँ दिया हुआ है कि कभी-कभी रोग मुक्त होने पर भी कोई व्यक्ति अस्वस्थ हो सकता है। जैसे कि एक अच्छा गायक यदि किसी दिन बीमार नहीं है पर वह ठीक से नहीं गा सकता तो हम उसे अस्वस्थ कह सकते हैं। उसी तरीके से दिया हुआ है, लेकिन स्वस्थ होने का मतलब अलग-अलग व्यक्तियों के लिए अलग-अलग होता है। जैसे एक संगीतकार के फेफड़े में ऑक्सीजन धारण करने की असाधारण क्षमता होती है, यानी कि जो संगीतकार होते हैं वो बिना सांस को तोड़े हुए, रोके हुए वो बहुत लंबी लंबी लाइन गा जाते हैं। यानी ऑक्सीजन का, को धारण करने की क्षमता क्या होती है, उनमें बहुत ज़्यादा होती है। जो नर्तक होते हैं, जो डांसर हो, होते हैं, वो भी तरह तरह की भाव मुद्राओं को खींच सकते हैं, बना सकते हैं। लेकिन अगर कोई व्यक्ति ऐसा नहीं कर पाता तो ये नहीं है कि जो दूसरे व्यक्ति जो नहीं कर सकते उसको वो स्वस्थ नहीं है। तो देखो वही यहाँ दिया हुआ है कि यह हर किसी के लिए संभव नहीं है कि जैसे जो संगीतकार हैं वो जिस तरीके से गाना गा रहा है वैसे गा पाएँ, या जो डांसर है उनकी तरह डांस कर पाएँ। तो जो व्यक्ति ऐसा नहीं कर सकते, हम नहीं कहेंगे कि वो स्वस्थ नहीं है, क्योंकि अलग-अलग व्यक्तियों के लिए स्वास्थ्य का अलग-अलग मायने हैं। उसके बाद और क्या दिया हुआ है कि दूसरे शब्दों में रोग मुक्त होने का अर्थ यह नहीं है कि व्यक्ति स्वस्थ ही है, और इसके विपरीत अगर व्यक्ति रोगग्रस्त है तो वो अस्वस्थ ही होता है, क्योंकि वह सामाजिक रूप से, वो शारीरिक रूप से क्या है, अस्वस्थ है। आओ क्वेश्चंस को हम देखते हैं बच्चों। क्वेश्चन दिया हुआ है, सबसे पहला क्वेश्चन है स्वास्थ्य क्या है, इसका महत्व लिखिए। तो स्वास्थ्य क्या है आपके वर्कशीट में सबसे पहले ही ये मोटे बोल्ड से लिखा हुआ है, यहाँ सॉरी सॉरी यहाँ से किसी व्यक्ति के शारीरिक, मानसिक और सामाजिक रूप से अच्छा होने की स्थिति को स्वास्थ्य कहते हैं। तो यहाँ, यहाँ से आप लिखेंगे क्वेश्चन वन का आंसर है, अभी पूरा नहीं है, नीचे इसका महत्व भी दिया हुआ है, तो यहाँ लिखेंगे अच्छे स्वास्थ्य का महत्व ये दिया हुआ है। तो ये हो गया बच्चों आपके अच्छे स्वास्थ्य का महत्व, ये तीनों पॉइंट लिखेंगे आप। क्वेश्चन नंबर वन हो गया आपके। क्वेश्चन नंबर टू देखेंगे हम बच्चों। क्वेश्चन टू है रोग मुक्त होना स्वस्थ होने से किस प्रकार अलग है, स्पष्ट करें। तो देखो ये यहाँ पर दिया हुआ है, कभी-कभी रोग मुक्त होने पर भी कोई व्यक्ति अस्वस्थ हो सकता है, जैसे कि एक अच्छा गायक यदि किसी दिन बीमार नहीं है पर वह ठीक से नहीं गा सकता तो हम उसे अस्वस्थ कह सकते हैं। तो ये हुए क्वेश्चन नंबर टू का आंसर था वो बच्चों। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर थ्री क्या अच्छे स्वास्थ्य के लिए ऊपर दी गई प्रमुख आवश्यकताओं के अतिरिक्त कुछ अन्य आवश्यकताएं भी हो सकती हैं, सोच कर लिखिए। तो देखो ये आपके दिया हुआ है अच्छे स्वास्थ्य के लिए कुछ प्रमुख आवश्यकताएं, उसके अलावे आपसे पूछा जा रहा है तो ये प्रत्येक व्यक्ति के लिए अलग-अलग हो सकता है, आप अपने हिसाब से सोच सकते हैं। पर इसमें और कौन-कौन सी चीज़ें जोड़ जुड़ सकती हैं बच्चों, वो हो सकता है नियमित रूप से योगा करना, ग्रीन हाउस गैस का उत्सर्जन कम करना, अपने आसपास की सफाई रखना यानी सामुदायिक स्वच्छता पर ध्यान दान ध्यान देना। तो ये सारी बातें हो सकती हैं बच्चों। इसके अलावे आप और भी सोच सकते हैं, जो आप सोच सकते हैं वो क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर और लिख सकते हैं आप। उसके बाद फोर्थ क्वेश्चन कह रहा है, स्वास्थ्य का मानसिक, सामाजिक व भावनात्मक भावनात्मक पहलू क्या है, स्पष्ट कीजिए। तो आप देखेंगे यहाँ स्वास्थ्य का मानसिक और सामाजिक पहलू यहाँ दिया हुआ है बच्चों। ये है मानसिक स्वास्थ्य, ये सामाजिक स्वास्थ्य, और तीसरा जो दिया हुआ है आपके भावनात्मक स्वास्थ्य। तो भावनात्मक स्वास्थ्य का मतलब है कि व्यक्ति भावनात्मक रूप से मजबूत हो और वो किसी भी तरीके के दबाव को झेल सके। तो ये हो जाएंगे बच्चे आपके क्वेश्चन नंबर फोर के आंसर में, ये ये और भावनात्मक जो बोला मैंने। तो इस तरीके से बेटे आज की वर्कशीट आपकी ख़त्म होती है।